Namaskar Doston. दोस्तों, एकनाथ शिंदे, वो एकनाथ शिंदे जिनको bjp ने मुख्यमंत्री बनाया, वो विधायक तोड़कर लाए, अलायंस में आए, देवेंद्र फडणवीस का डिमोशन किया गया, उनको उप मुख्यमंत्री बनाया गया, एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री बनाया गया। Amit Shah की कृपा पर, मोदी जी की कृपा पर एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री बन गए महाराष्ट्र के। बड़े मजबूत हैं, पैसे से ताकतवर हैं, अपने अपने विधायकों, अपने कार्यकर्ताओं की मदद करते रहते हैं, लेकिन आजकल सीधे Amit Shah से भिड़ जाते हैं। वो सीधे डायरेक्ट टक्कर ले रहे हैं दोस्तों, टकराव हो जाता है उनका। एकनाथ शिंदे ने सीधे सीधे कह दिया कि 120 सीटें चाहिए, 120 से कम नहीं। bjp उनको 80 सीटें देना चाहती है, लेकिन एकनाथ शिंदे कह रहे हैं 120 से कम नहीं, और मुख्यमंत्री पद का चेहरा भी घोषित करिए। Amit Shah ने कहा कि मुख्यमंत्री पद पर तो बाद में बात हो जाएगी, पहले सीटों पर बात कर लेते हैं। आपको मुख्यमंत्री बनाने के लिए हमारे लोगों ने बलिदान दिया है, आप इतनी ज्यादा सीटें कैसे मांग सकते हैं? एकनाथ शिंदे ने कहा कि आप लोगों के खिलाफ नाराजगी है, bjp से महाराष्ट्र के लोग नाराज हैं, इसलिए जितनी ज्यादा सीटों पर हम लड़ेंगे सरकार बनाने की उम्मीद उतनी ज्यादा बड़ी हो जाएगी, हम उतनी ज्यादा ताकत के साथ आ पाएंगे। अब दोस्तों मैं आपको कुछ याद दिलाना चाहता हूं, उसके बाद मैं इस खबर पर आगे बढ़ूंगा। bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ये कहते थे कि देश में क्षेत्रीय पार्टियां होनी नहीं चाहिए, सिर्फ राष्ट्रीय पार्टियां होनी चाहिए। अब क्षेत्रीय पार्टी कौन है? एकनाथ शिंदे, अजीत पवार, रामदास अठावले। महाराष्ट्र में यही तो क्षेत्रीय पार्टियां हैं। Uttar pradesh में देखेंगे तो ओम प्रकाश राजभर, संजय निषाद, जयंत चौधरी, अनुप्रिया पटेल, यही क्षेत्रीय पार्टियां हैं। बिहार में चिराग पासवान, उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी, ये क्षेत्रीय पार्टियां हैं। नीतीश कुमार, झारखंड में आजसू। अलग-अलग राज्यों में क्षेत्रीय पार्टियां हैं, लेकिन क्षेत्रीय पार्टियां नहीं होनी चाहिए, ये bjp के अध्यक्ष कहते हैं। तो क्या एकनाथ शिंदे को महाराष्ट्र में होना चाहिए? क्या bjp ये देखेगी कि ज्यादा विधायक हमारे पास, कम विधायक उनके पास, लेकिन मुख्यमंत्री उधर से बन रहा है? ये कैसे होगा? इसके लिए प्लान बनाया जा रहा है कि ज्यादा से ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ो, ज्यादा सीटें आए, उसके बाद देखा जाएगा मुख्यमंत्री किसको बनाना है। लेकिन एकनाथ शिंदे दोस्तों ऐसा नहीं सोच रहे हैं। एकनाथ शिंदे दो तरीके से सोच रहे हैं। पहला, वो ये सोच रहे हैं कि ज्यादा सीटें उनको मिले, ज्यादा सीटें वो जीते, तो अगर सरकार बनाने की स्थिति बने तो मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ही बने, क्योंकि एकनाथ शिंदे भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री के पीछे खड़े होने के लिए तो पार्टी तोड़कर नहीं आए थे।
वो पार्टी तोड़कर इसीलिए आए थे ताकि वो मुख्यमंत्री बने और वो मुख्यमंत्री हैं। लेकिन अब जब चुनाव होने जा रहा है तो एकनाथ शिंदे यही चाहते हैं कि चुनाव के बाद अगर बहुमत मिल जाए महायुति को तो मुख्यमंत्री वही बने। लेकिन दोस्तों, अब जरा सीन को घुमाकर सोचिए, अगर एकनाथ शिंदे, अजीत पवार, bjp ये तीनों मिलकर बहुमत के आंकड़े को ना छू पाए तब क्या होगा? तब एकनाथ शिंदे का प्लान दूसरा है कि ज्यादा सीटों पर लड़ो, ज्यादा सीटें जीतो, अगर बहुमत का आंकड़ा नहीं मिलता है तो मुख्य विपक्षी दल का दर्जा हमको ही मिलना चाहिए। विधानसभा के अंदर मुख्य विपक्षी दल का दर्जा एकनाथ शिंदे की पार्टी शिवसेना के पास होना चाहिए, शिवसेना शिंदे गुट के पास होना चाहिए, ताकि bjp महाराष्ट्र की राजनीति में चौथे नंबर पर चली जाए, पांचवें नंबर पर चली जाए और विपक्षी दल का दर्जा हमारे पास हो। दोस्तों, एकनाथ शिंदे भी सियासत के मंझे हुए खिलाड़ी हैं, कोई कमजोर, कमजोर व्यक्ति नहीं है, कमजोर कड़ी नहीं है। अब आप एकनाथ शिंदे के रिश्तों के बारे में सोचिए, एकनाथ शिंदे की दुश्मनी किससे है, लड़ाई किससे है? उद्धव ठाकरे से। लेकिन महायुति से अलग जब आप देखेंगे, महाविकास अघाड़ी में उद्धव ठाकरे को हटा दीजिए, शरद पवार और एकनाथ शिंदे की कोई लड़ाई आपको दिखती है? narendra modi ने शरद पवार पर हमला बोला, Amit Shah ने शरद पवार पर हमला बोला, क्या एकनाथ शिंदे ने कभी शरद पवार पर हमला बोला? नहीं। क्या शरद पवार ने एकनाथ शिंदे पर कोई अटैक किया? नहीं। यानी महाराष्ट्र में तमाम नेताओं के जैसे राजनीतिक गुरु शरद पवार हैं, वैसे ही एकनाथ शिंदे के भी पॉलिटिकल गुरु, राजनीतिक गुरु कह लीजिए, गाइड कह लीजिए, शरद पवार हैं। ये बड़ी चौंकाने वाली जानकारी है, लेकिन महाराष्ट्र के पत्रकारों ने बताई, महाराष्ट्र के राजनीतिक विश्लेषकों ने ऐसा कहा, तो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं, क्योंकि जो जानकारी हमारे पास आती है वो आपके साथ साझा करना बेहद जरूरी है दोस्तों। तो एकनाथ शिंदे अगर कमजोर भी पड़े, लेकिन वो ये चाहते हैं कि नंबर बड़ा मिले, ताकि सत्ता नहीं तो मुख्य विपक्षी दल bjp नहीं हम बने, भविष्य में महाराष्ट्र में मजबूत होने में मदद मिलेगी, मदद मिलेगी इससे। अब दोस्तों, एकनाथ शिंदे जिस तरह से Amit Shah से उलझ रहे हैं, और आप याद कीजिए दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi चंडीगढ़ में एनडीए के तमाम मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्रियों से जिस तरह मिल रहे थे और जिस अंदाज में वो एकनाथ शिंदे से मिले, वो तस्वीर भी बहुत कुछ कहती है। यानी एकनाथ शिंदे नाराज तो हैं, उन्होंने खुल के अपनी बात Amit Shah के सामने रख दी है। अब गेंद पूरी तरह से narendra modi के पाले में है।
narendra modi को यह तय करना है कि एकनाथ शिंदे के बारे में क्या करना है। क्या एकनाथ शिंदे को 120 सीटें देनी है? और अगर 120 सीटें दे दी और 160 सीटों पर bjp लड़ना चाहती है तो फिर ये सीटें जोड़कर दोस्तों 280 के आसपास पहुंचती हैं, 280। और महाराष्ट्र में सीटें कितनी हैं? 288। अजीत पवार कितना मांग रहे हैं? 90। आप देना कितना चाहते हैं? 50। आप तो अजीत पवार को 5 सीटें देने की स्थिति में भी नहीं है, क्योंकि फिर रामदास अठावले भी हैं। यानी कहीं ना कहीं तो bjp को समझौता करना पड़ेगा, शिंदे हो या अजीत, एक सहयोगी का रूठना बिल्कुल तय है चुनाव से पहले। सीट शेयरिंग जैसे ही फाइनल होगी, एक सहयोगी नाराज हो ही जाएगा दोस्तों। लेकिन शिंदे जिस तरह से खुलकर उलझ रहे हैं, खुलकर मोर्चा ले रहे हैं, खुलकर अपनी बात रख रहे हैं, क्या पीछे कोई है जो एकनाथ शिंदे से कह रहा है कि लड़ो, हम तुम्हारे पीछे खड़े हैं, कमजोर पड़ोगे तो हम तुम्हारे साथ हैं? आखिर कौन है वो? कौन है वो जो महाराष्ट्र की राजनीति में बड़े तरीके से कुछ तूफान लाने वाला है दोस्तों? अब दोस्तों अगर आपको पता हो कि वो कौन है जो एकनाथ शिंदे को इतना मजबूत कर रहा है कि वो Amit Shah से टक्कर ले रहे हैं, तो अपनी राय बताइए, कमेंट बॉक्स में बताइए। महाराष्ट्र की राजनीति पर आपके जो भी समीकरण हो, जो भी एनालिसिस आपका हो, या महाराष्ट्र के चुनाव पर आप जो कुछ भी जानना चाहते हो, समझना चाहते हो, पूछना चाहते हो, ulta chasma uc आपके लिए वो हर रिपोर्ट, वो हर खबर लेकर आएगा। आप कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपनी जानकारियां, अपनी राय, अपने सुझाव साझा करते रहिए। ulta chasma uc को मजबूत करते रहिए। नमस्कार।